हेलो एवरीवन, हमारा क्वेश्चन है what type of chemical reaction take place when, किस तरह का Chemical Reaction होगा जब पाँच क्वेश्चन है, a magnesium wire is burn in air, limestone is heated, silver bromide exposed in sunlight, electricity is pass through water and ammonia and hydrogen chloride are mixed. तो एक एक करके हम लोग समझते हैं। फर्स्ट है कि magnesium wire burn in air, तो ये मैग्नीशियम है, ये एयर में इसको बर्न किया गया तो ये क्या कर लेता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लेता है। इसको बैलेंस करने के लिए टू एम जी कर देता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, दो एलिमेंट आपस में कंबाइन होकर एक प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है। तो जब भी ऐसा होता है तो हम लोग उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन, ठीक है। क्यों कॉम्बिनेशन रिएक्शन का मतलब ही है कि कोई भी दो चीज क्या होगा, कंबाइन होगा, दो या दो से ज्यादा भी हो सकता है, दो तीन चार, ये आपस में कंबाइन होकर कोई एक प्रोडक्ट बनाएगा तो उसको कॉम्बिनेशन रिएक्शन बोलेंगे। ओके, नाउ सेकंड, सेकंड में क्या है कि limestone is heated. Limestone का फॉर्मूला क्या होता है, सी ए सी ओ थ्री। इसको जब हीट किया गया तो ये क्या हो गया, ये सी ए ओ और सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक रिएक्टेंट है जो बड़ा रिएक्टेंट है, बड़ा कंपाउंड है, ये डिकम्पोज होकर दो छोटा छोटा प्रोडक्ट बनाता है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि बड़ा कंपाउंड का ब्रेकडाउन हुआ, ब्रेकडाउन होने का मतलब है डिकम्पोज हुआ, तो इसको बोलते हैं decomposition reaction, decomposition reaction. Okay, now third, अगर हम लोग थर्ड की बात करें तो थर्ड में है silver bromide is exposed to sunlight. Silver bromide का फॉर्मूला क्या होता है, ए जी बी आर. अब इसको क्या कर दिया है, सनलाइट में रख दिया गया। सनलाइट में जैसे ही रखा जाता है ये क्या होता है, ब्रेक कर जाता है, ये टू ए जी सॉलिड के फॉर्म में, और यहाँ से ब्रोमीन जो होता है वो गैस के फॉर्म में ये यहाँ से निकल जाता है। तो यहाँ पे भी सेम चीज हुआ कि एक रिएक्टेंट है जो कि ब्रेक डाउन हुआ और ब्रेक डाउन होके दो प्रोडक्ट बनाया, तो इसको भी क्या बोलेंगे, डीकम्पोजिशन, डीकम्पोजिशन रिएक्शन इसको भी हम लोग बोलेंगे। अब बात करते हैं डी की, ऑप्शन डी। डी में क्या है, electricity is pass through water. तो वाटर है हम लोग के पास, सपोज कर लो टू एच टू ओ है, इसमें जब इलेक्ट्रिसिटी पास कराया जाता है तो ये क्या होता है, two H two plus O two में ये डिकम्पोज हो जाता है। तो यहाँ पे, अ, एनर्जी के रूप में क्या किया गया है, इलेक्ट्रिसिटी को यूज किया गया है। यहाँ पे देखो एक कंपाउंड है जो ब्रेक डाउन होके दो एलिमेंट में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये भी क्या है हमारा डीकम्पोजिशन रिएक्शन है, डीकम्पोजिशन रिएक्शन है ये भी हमारा।
और हमारा आखिरी जो है इसको हम लोग बोलते हैं ई। तो ई में क्या होता है, अमोनिया में hydrogen chloride. Ammonia क्या होता है, NH3, और hydrogen chloride क्या है, HCl। ये आपस में मिक्स किया जाता है तो ये क्या बन जाता है, ये अमोनियम क्लोराइड बना, बन जाता है NH4Cl। तो यहाँ पे क्या हुआ कि दो कंपोनेंट क्या हुआ, कंबाइन होकर एक प्रोडक्ट बनाया, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो ये हो गया कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो ये पांचों का पांचों हम लोग को पता चल गया कि ये किस टाइप का रिएक्शन यहाँ पर हो रहा है। I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। That's all, thank you.